जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सब भी अच्छे होंगे। आप सभी को पता है 22 अप्रैल 2024 को आर्मी का एग्ज़ाम है। इस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग हम आपके लिए लेकर आए हैं second full mock test paper. इसमें होंगे टोटल 50 क्वेश्चन और आपको टारगेट रखना है कि आपके 40 प्लस मार्क्स तो आने चाहिए। ठीक है जी, समझ गए। इसमें होगा आपका जीके, साइंस, मैथ्स और रीजनिंग सेक्शन। ठीक है, चार सेक्शनों से लिए गए क्वेश्चन हैं। जीके से 15 होंगे, साइंस से 15, मैथमेटिक्स से 15 और आपका रीजनिंग से 5 क्वेश्चन। ठीक है, पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आएगा आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपना टाइम लेकर क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है? बुध, शुक्र, मंगल या फिर पृथ्वी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. हमारे सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह शुक्र ग्रह है। ठीक है जी, याद रहेगा। देखिए, यदि आप हिमाचल प्रदेश पुलिस की, फॉरेस्ट गार्ड की, पटवारी की, ऐसा कोई भी एग्जाम है जिसमें जीके आता है, साइंस, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, आप इसे 50 क्वेश्चन के एक मॉक टेस्ट पेपर के रूप में लगा सकते हैं और अपनी तैयारी को जांच सकते हैं। वीडियो को स्किप करने की ये गलती नहीं करनी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, अहमदाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? साबरमती, महानदी, चंबल, कावेरी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है साबरमती। अहमदाबाद किस नदी के किनारे है? साबरमती। ठीक है जी। नेक्स्ट है question number third, Radha Mohan cup का संबंध किस खेल से है? Cricket, tennis, football, polo. तो याद रखिएगा, राधा मोहन कप का संबंध पोलो खेल से है। Option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर फोर, अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्न में से किससे संबंधित है? जैन धर्म, शैव धर्म, बौद्ध धर्म, वैष्णव धर्म। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, बौद्ध धर्म। Next question number fifth, Madhubani लोक कला किस राज्य से संबंधित है? हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, बिहार, गुजरात। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बिहार। मधुबनी लोक कला कहाँ की है? बिहार की। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ, गांधी जी ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? खेड़ा में, अहमदाबाद, चंपारण में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चंपारण में। मेरे को कैसे पता लगा? देखिए, गांधी जी के सत्याग्रह जो हैं वो इसे आप एक ट्रिक के माध्यम से याद रख सकते हैं। जैसे हो गया केक, केक वर्ड आपने याद रखना है, जो आप बर्थडे में काटते हो ना, वही वाला केक है। सी से आ गया चंपारण, ए से अहमदाबाद, के से खेड़ा। बस तीन गांधी जी के बारे में सत्याग्रह मेन याद रखने हैं। क्या बोला मैंने? चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा। ठीक है जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवंथ, निम्नलिखित में से कौन सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं? लॉर्ड माउंटबेटन, सरदार पटेल, खान अब्दुल गफ्फार खान या फिर लॉर्ड डलहौजी। दीजिए उत्तर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, Khan Abdul Ghaffar Khan. ठीक है, ये सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, ज्योग्राफी से लिया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन कायांतरित शैल है? ग्रेनाइट, स्लेट, संगमरमर या फिर स्टिप्टिक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, संगमरमर। ठीक है, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा बल्ब कहा जाता है? ज्वालामुखी, ओजोन गैस, भूकंप या फिर नदियां। इस प्रश्न का सही उत्तर है ज्वालामुखी। Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर टेन, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है जैनों का, हिंदुओं का, मुसलमानों का या बौद्धों का? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बौद्धों का ये है त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, कोई भी गलती नहीं करनी है, ना ही जल्दबाजी करनी है। जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन पुट हो रहा है आप सीधा आंसर की ओर फोकस करना होगा आपको। ठीक है, यदि आपको टाइम कम मिल रहा है तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपना अपना जवाब देने की कोशिश कर सकते हैं। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? सिंध, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो या फिर पंजाब? इस प्रश्न का सही उत्तर है Harappa. Option B is the correct answer. कब खोजा गया था? 1921 को खोजा गया था। अब मोहनजोदड़ो को कब खोजा गया था? 1922 को। ठीक है, एक साल बाद 1922 को खोजा गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 20 मार्च, 22 अप्रैल, 5 जून, 24 सितंबर। बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का कौन सा सही है? आपका पेपर कब है? कब बताया मैंने? 22 अप्रैल को। तो आंसर आपका सही है, option B is the correct answer. ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। 22 अप्रैल को खास दिन है अर्थ डे, याद रहेगा पृथ्वी दिवस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 13, शाहनामा के रचनाकार कौन हैं? अमीर खुसरो, अबू फजल, फिरदौसी, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, Firdausi. Next है क्वेश्चन नंबर 14, सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? शाहजहां, जहांगीर, हुमायूं, अकबर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Jahangir. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, 15 जो है वो जीके का लास्ट क्वेश्चन है। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि आपके 15 में से कितने मार्क्स आए हैं। ठीक है, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? Printer, monitor, plotter, touch screen. इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, touch screen. Next है क्वेश्चन नंबर 16 स्टार्ट हो रहा है। अब सेक्शन भी आपका न्यू स्टार्ट हो रहा है। अब अगले 15 क्वेश्चन मीन्स 30 क्वेश्चन तक आपके साइंस के क्वेश्चन होंगे। ठीक है, हिमाचल प्रदेश पुलिस में भी आते हैं तो पुलिस वाले स्टूडेंट भी जरूर इस वीडियो को देखना। ठीक है, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है बताना है आपको। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया, उभयचयन अपचयन अभिक्रिया या फिर द्वय अपघटन अभिक्रिया बताना है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, ट्रिपल स्टार वाला क्वेश्चन है, ये बार बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए इस मॉक टेस्ट पेपर में डाला गया है। क्या क्वेश्चन है? वे पदार्थ जिनके स्वाद खट्टे होते हैं, जो नीले लिटमस से लिटमस के घोल को लाल बनाता है, क्या कहलाते हैं? बेसिकली ये डेफिनेशन है किसकी है? अम्ल की, लवण की, भस्म की, क्षारक की। एसिड बेस सॉल्ट किसकी है?
इस प्रश्न का सही उत्तर है अम्ल की। Option A is the correct answer, acid की डेफिनेशन है ये, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा विद्युत, ऊष्मा और विद्युत का सुचालक है? हीरा, चारकोल, ग्रेफाइट, मीथेन। इस प्रश्न का सही उत्तर है graphite. Option C is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 19, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? बलाड, बिलार्ड, डाल्टन, फेरेडे, रदरफोर्ड। इस प्रश्न का सही उत्तर है Rutherford. Option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 20, दिया सलाई की नोक में क्या रहता है? लाल फॉस्फोरस, सफेद या फिर श्वेत फॉस्फोरस, फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है लाल फॉस्फोरस, रेड फॉस्फोरस रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, सर्वाधिक यौगिक बनाने वाली अभिक्रिय गैस है? जीनॉन, आर्गन, हीलियम, ऑक्सीजन। इस प्रश्न का सही उत्तर है xenon. Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 22, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का अन्य नाम क्या है? मार्शल अम्ल, मर्क्यूएटिक कमल अम्ल या फिर ओलियम अम्ल, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 23, भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन, संयोजन, अपचयन, विस्थापन। इस प्रश्न का सही उत्तर है उपचयन। Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 24, पुष्पों का अध्ययन कहलाता है, क्या कहलाता है? एग्रोस्टोलॉजी, फिनोलॉजी, एंथोलॉजी, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है anthology. Option C is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? वायरस, बैक्टीरिया, निमोटोड, प्रोटोजोआ। इस प्रश्न का सही उत्तर है बैक्टीरिया के कारण दूध जो है वो खट्टा होता है। खट्टा मतलब दही जमता है, ठीक है। लैक्टोबैसिलस नाम का बैक्टीरिया से दही जमता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप से नापी जाती है? पोटोमीटर, ओटोमीटर, एक्सोजनोमीटर, रेस्पिरोमीटर। बताना आपको कौन सा मीटर है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 27, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रहित होता है, ग्लाइकोजन, शुगर, स्टार्च, ग्लूकोज। इस प्रश्न का सही उत्तर है glycogen, option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 28, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या फिर विटामिन। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, protein. Next है क्वेश्चन नंबर 29, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रिपल स्टार से इस क्वेश्चन को मार्क करें, बड़े एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Nitric acid, oxalic acid, citric acid, ascorbic acid. इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer, ascorbic acid है इसका रासायनिक नाम। ठीक है, नेक्स्ट है question number thirty. Thirty is the last question of the science section. हमारे इस मॉक टेस्ट पेपर में 30 क्वेश्चन हो चुके हैं। आपको बताना है साइंस में आपके 15 में से कितने मार्क्स आए हैं। ठीक है जी, समझ गए। वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचता चला जाता है? द्रव्यमान, आवेगी बल, गुरुत्वाकर्षण, संवेग। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. देखिए, यदि आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप इस दिए गए नंबर पर मैसेज कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में एक लिंक, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है टेलीग्राम का, वहां पर जाकर इस वीडियो को, वीडियो की पीडीएफ जो है वो आप ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठोस कपूर से कपूर बाष्प बनाने की प्रक्रिया क्या कहते हैं? उदरोत्पादन, बाष्पीकरण, पिघलना, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 32, साइंस के आगे भी क्वेश्चन है, 35 तक होंगे मे बी। ठीक है, नेक्स्ट है ध्वनि तरंगें किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं? परावर्तन, अपवर्तन, गुरुत्वाकर्षण, इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, गुरुत्वाकर्षण। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33, निम्नलिखित में से सदिश राशि है वेग, लंबाई, समय, द्रव्यमान। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer, वेग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 34, न्यूटन की गति का प्रथम नियम क्या कहलाता है?
संवेग संरक्षण का नियम, गतिशीलता का नियम, जड़ता का नियम, इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है जड़ता, जड़त्व का नियम। Option C is the correct answer, law of inertia. ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं हम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, यहाँ पर खत्म हो रहे हैं। ठीक है, ट्वेंटी क्वेश्चन थे साइंस के। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? गैलीलियो, मैडकेसन, केल्सन, रोमर, न्यूटन। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, Romer. Next question है आपके मैथमेटिक्स के, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। ये आपके पास टर्म्स हैं three forty two, seven forty three, one seventy five. आपको इकाई अंक मीन्स इंग्लिश वाले सुन लो, यूनिट डिजिट आपको काउंट करना है। ठीक है, यूनिट डिजिट वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा या फोर आएगा, बताना है आपको। शाबाश, करिए हल इस प्रश्न को। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है थर्टी सिक्स का option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। क्या प्रश्न है? पाँच वर्ष पहले अजय और उसके पिता की आयु दो रेशो नौ के अनुपात में थी। यदि पाँच वर्षों के बाद अजय की आयु उसके पिता की चार बाई ग्यारह है, तब उसकी वर्तमान आयु क्या होगी? दस, पंद्रह, बीस या पच्चीस वर्ष। इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer. Next है नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। नौ क्रमांगत नौ क्रमागत संख्याओं का औसत एवरेज जो है वो थर्टी सेवन है, तो इन नौ संख्याओं में सबसे छोटी संख्या क्या होगी? छब्बीस, अठतीस, उनतीस या फिर तैंतीस। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। क्या है, बिल्कुल ध्यान से क्वेश्चन को देखिए। यदि किसी संख्या, हम इस संख्या को मानेंगे x, x के छः बाई सात भाग का चार बाई पाँच भाग का दो सौ सोलह है, तो उस संख्या मीन्स x का आठ बाई नौ भाग क्या होगा? One seventy nine, two eighty, one sixty, two sixty nine. इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, two eighty. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टी।
एक परिवार में पांच सदस्य, उनकी औसत आयु कितनी है? चौबीस वर्ष। यदि सबसे छोटा सदस्य आठ वर्ष का है तब सबसे छोटे सदस्य के जन्म के समय परिवार की औसत आयु साल में बतानी है आपको कितनी थी? सोलह, बीस, चौबीस या फिर बत्तीस। इस प्रश्न का सही उत्तर है सोलह। Option A is the correct answer. Next question number forty one. देखिए जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आ रहे हैं वीडियो को पॉज कर सकते हैं क्योंकि मैं कंटिन्यू बता रहा हूं आंसर, ठीक है। समीकरण पंद्रह माइनस सात एक्स सात एक्स पंद्रह एक्स प्लस सात को बराबर बनाने के लिए एक्स का नाम, एक्स का मान है, बताना आपको। चार बाई ग्यारह, ग्यारह बाई चार, ग्यारह बाई पाँच, पाँच बाई ग्यारह। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। एक दुकानदार एक घड़ी पर पाँच परसेंट की छूट देता है, यदि वह छः परसेंट छूट देता है तो वह पंद्रह रुपये कम कमाता है। घड़ी का अंकित मूल्य कितना है? साढ़े बारह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, साढ़े सात सौ। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, पंद्रह सौ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। तीन बारह चार का चौथा समानुपात ज्ञात कीजिए। सोलह बारह पंद्रह नौ। इस प्रश्न का सही उत्तर है सोलह। Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर। एक्स और वाई की मासिक आय क्रमश है पाँच अनुपात ग्यारह के अनुपात में है, उनकी आय का अंतर चौबीस हजार रुपये है, तो बाय की मासिक आय क्या होगी? चौतालीस हजार, बीस हजार, बाईस, तैंतीस हजार। इस प्रश्न का सही उत्तर है चौतालीस हजार। Option A is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव। एक साढ़े तीन सौ मीटर लंबी ट्रेन रेलगाड़ी जो है वो ढाई सौ मीटर के पुल को तीस सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की गति कितनी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रिपल स्टार वाला क्वेश्चन है, बार बार यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं। बताना आपको बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, बासठ, बावन या फिर सत्तर। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A is the correct answer. Next अभी आपकी रीजनिंग स्टार्ट हो रही है। पांच क्वेश्चन, आखिर के पांच क्वेश्चन आपके फोर्टी सिक्स से लेकर फिफ्टी तक आपके क्वेश्चन हैं रीजनिंग के, और पहला ही क्वेश्चन आपका सीरीज से लिया गया है। C M M E O O Q Q के यू यू, ठीक है, ओ आएगा, ओ क्या हो गया। नेक्स्ट क्या आएगा, कौन सी सीरीज बनेगी? इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, I S S आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित प्रश्न के लिए दिए गए विकल्प में विषम अक्षर, शब्द, संज्ञा, संख्या का चयन कीजिए। इसमें आपने बताना है ओड कौन सा है या ओड वन आउट छांटना है, ठीक है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर 48, 6, 11, 21, 36, 56, आगे क्या आएगा? जहां पर इंटेरोगेटिव निशान लगा है, इस सीरीज को कंप्लीट करना है आपको, क्या आएगा? 42, 51 या फिर 81, 91। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer. Next है question number 49, second last question है, यदि a is equal to 1 है, कैट इज इक्वल टू 60 है, तो मैन क्या होगा? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कोडिंग और डिकोडिंग से लिया क्वेश्चन है ये। क्या होगा? 27, 90, 180, 182। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. Next question number 50, उस जोड़े का चुनाव कीजिए जो दिए गए जोड़ों के समरूप है। जैसे 9 27 है, 9 अनुपात 27 है, वैसे ही सेम जोड़े का आपको चयन करना है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option D is the correct answer. यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में इस वीडियो को आपने शेयर करना है, जिनका भी पच्चीस सॉरी बाईस अप्रैल 2024 को पेपर है, उनमें ज़रूर आपने उन एस्पिरेंट्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना है, ठीक है जी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके जाएं, क्योंकि आने वाले वीडियोस आपको जल्द से जल्द मिलती रहें। Thank you. Subscribe Him Rakshak. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।